जैमात दिमित्रो कैसे आप सभी आशा करता हूं मित्रो आप सभी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मित्रो कमेंट में एक प्रश्ण पूचा गया था मुझसे प्रश्ण क्या पूचा गया था उन्होंने बताया था कि काफी समय से मंत्र जाप किये जा रहे हैं लेकिन उसके करते जा रहे हो और अनुष्ठान परनुष्ठान करते जा उसके बावजूद भी आपको अनुभव नहीं हो रहे हैं और उसके पीछे कई सारे कारण हो सकते हैं कोन-कोन से मैं आपको बताता हूं पहला कारण तो यह कि आपको मंत्र कहां से प्राप्त हुआ है, अगर आपको मंत्र किसी योग्य सादक से प्राप्त हुआ है, किसी योग्य आचारे से प्राप्त हुआ है, अपने गुरु से मंत्र प्राप्त हुआ है, किसी योग्य ब्रामण से मंत्र प्राप्त हुआ है, किसी सिद्ध से मंत्र प्राप्त हुआ है तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी ठीक है और आप सिर्फ ऐसे ही किताब से उठा करके मंत्र जब कर रहे हो या फिर इंटरनेट से आप देख करके मंत्र का जाप कर रहे हो तो आपको मंत्र सिद्धी होने में आपको समय लग सकता है ऐसा नहीं है कि मंत्र सिद्धी नहीं होती क्योंकि देखिए जो मंत्र है वो मंत्र कहां से लोगों को प्राप्त होते हैं शास्त्रों में से प्राप्त होते हैं वेदों से प्राप्त होते हैं ठीक है लेकिन पुराणों में और वेदों में जो मंत्र लिखे गए हैं वह उनके द्वारा जिस जो मंत्र प्राप्त होते हैं सादकों को ब्रामडों को वो मंत्र निश्चित रूप से सिद्ध होते ही होते हैं तो इसी प्रकार से कोई कोई माध्यम बनता है, हर किसी को मंत्र कहीं न कहीं से प्राप्त होते ही हैं, लेकिन मंत्र अगर आपको वाकई में किसी सिद्ध सादक से या गुरू से प्राप्त हो जाता है, और आपके गुरू भी सिद्ध है, वो सादक भी सिद्ध है, तो निश्चित रूप से आपको सफ नियम बताए गए हैं उन नियमों का पालन आप नहीं कर रहे हो आप अनुष्ठान नहीं कर रहे हो और आप ब्रह्म चर रहे अपना खंडित कर रहे हो या फिर आप अंडा मीट मचली ये सारी चीज़े आप खाय जा रहे हो कोई परहेज नहीं आप कर रहे हो चाय भले से आप जाप करो, आपको सफलता प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि हर देवता के अपने गुण होते हैं, हर देवता के अपना एक आभा मंडल होता है, अपना एक स्वरूप होता है, और अपना एक तत्व होता है, उसी के अनुरूप हमें चलना पड़ता है, जैसे कि मालो हनुमान जी अगर किसी व्यक्ति को हनुमान जी की सिद्धी प्राप्त करनी है तो बिना ब्रम चर्रे का पालन किये वो व्यक्ति हनुमान जी की सिद्धी प्राप्त कर ही नी सकता चाय भले से वो करोडो मंतरों का जाब कर डाले बिना ब्रमचर रहे के हनुमान जी की सिद्धी असंबव है चाय आप एक तालिस दिन का ब्रमचर रहे धारन करके और अनुष्ठान करो तो आपको सिद्धी हो जाएगी लेकिन अगर आप यह सोचो कि हम ब्रमचर्रय भी तोड़ते रहें और मंतर जाब भी करते रहें तो उसमें आपको सिद्धी नहीं मिलेगी हाँ आपको कृपा प्राप्त हो सकती है आपको भगवान का आशिर्वाद मिल सकता है लेकिन सिद्धी के लिए ब्रम चर्रे भी जरूरी होता है और अंडा मीड शराब इन सारे चीजों का त्याग भी आपको करना पड़ेगा और आपको नियमों के साथ में चलना पड़ेगा आपको वरत भी रखने पड़ेंगे आपको उपवास भी रखने पड़ेंगे और अगर आपकी दैनिक दिन चर रहे हैं। निषचित रूप से हुगी होगी, इसके अलावा आपके मन का भाव कैसा है मंत्र के प्रती आपकी आस्था कैसी है अपने इश्ट के प्रती आपके भाव कैसे है आप कितना समर्पी तो उनके प्रती ये सारी चीजे भी निर्भर करती हैं सिद्धी में इसके अलावा आपके अंदर सेवा भाव कैसी है आप जीवों की सेवा कर रहे हो या नहीं कर रहे हो देखिए नर सेवा नारायन सेवा के समान होती है इसी प्रकार से जीवों की सेवा करना भी बहुत जादा उत्तम माना गया है जो लोग मंतर सिद्धी प्राप्त करना चाहते कि उनको जल्द से जल्द मंत्रों की सिद्धी प्राप्त हो, उन लोगों को चाहिए कि वो जीव जन्तुओं की सेवा बराबर रूप से करें, किसी भी जानवर की सेवा करें, सेवा का अर्थ ये होता है कि जानवरों को जाकर के कुछ ना कुछ उनको खिलाएं पिलाएं, जैस उसको चोट लगी हुई है उसको नुकसान हुआ है उसका कोई दुरगटना हो गई उसके साथ में तो आप उसकी देखरेक करें उसका इलाज करवाएं उसकी सेवा करें और मचलियों को आप दाना डालें इस परकार की सेवा से हमें बहुत जल्दी मंत्र सिद्धी पराप्त हो के सब कुछ प्राप्त कर सकता है लेकिन जो जीव जनतू है वह किसके उपर मनुष्य पर वह निर्बर होते हैं अगर आपने क्या अर्थ रह जाएगा क्या वो गाय जीवित रह पाएगी क्या वो भैस जीवित रह पाएगी तो जो जीव जन्तु है वो मनुष्य के उपर निर्भर होते हैं अगर आप उनको भोजन कराते हैं उनकी सेवा करते हैं तो आपको अनंत पुन्ने मिलते हैं इतने पुन्ने आपके पूर्व जन्मों के पाप हैं और इस जन्म के पाप हैं वो ततकाल नश्ट होने शुरू हो जाएंगे और आप जिस मंतर के अजब कर रहे हो वो मंतर आपको तुरंत सिद्धी परदान करने लगेगा तो सेवा भाव में बहुत शक्ती होती है और जीव जन्तुओं की जब आप सेवा करोगे ना तो वो आपको इतने इतने पुन्य देंगे इतने अशिरवाद आपको देंगे कि आप सोच भी नहीं सकते ठीक है तो इन सभी चीजों को करना अती आवश्यक है कि साधक के लिए एक साधक के तोर पर मैं कह रहा हूं अगर आपको सिद्धी चाहि पूरे तो होता ही होता है ठीक मित्रों तो आश्य करता हो मित्रों जू जानकारी मैंने आपको दी आपको अच्छी सब्सक्राइबaya की इसकी प्रकार की जानकारी मैं आपको लगतार देता करूंगा मिलूंगा आपसे एकली वीडियो में जय मातरानी की